तो अभी हम ट्रेक करते करते के एक पहार से तुष्टे पहार जाएंगे, साइट बच्छा लेए, इसी तरह रास्ता तुला है, तरह हम चाते जाते हैं, देखते एक गाउ से दूसरा गाउ कब चले जा रहे है, पता भी नहीं चल रहा है, जाता घर नहीं होता है, दस मंदरा नहीं पता है, लोकल से पूछते जा है, तो अभी हम जा रहे है पूछ पूछकर हम जा रहे है, तो यह पास काई गाउ है, कि लाल तो गाउ का नाम नहीं पता, गोरुबास लखका इन मसं देख सोले मुर्गी बना हुआ है कि भू रखने की अब बना हुआ है और टिपिकल इंडियान गर्मी्लेम आपको देखना है तो यहाँ को रूठ आने मिल सक्ता है और जब हमार है तो पका रसने था तो वहाँ पर काफिक प्रब्लम हो रहा थो ख्रेक करने के लिए और काफिक गरम है तो पानी भी गरम-गरम निकल रहा है । ओद ihan को अगया है तो अभी हमको छाइड का ज़रुत है जो यहां दूर दूर तक नहीं दिख रहा है सिरिप पहाड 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 गाच इसा बूस साइड़ में तो छाया भी ने मिल रहा हैं पर सामने में घर दिख रहा है मुहां तीन चर लड़के हैं जो कि सुटिंग करने आए हमारे साथ है तो वहां तक अभी हम पहुच चुक है यहां से फिर अभी हमको जाना है को एक ब्रीज है वहां पर तो जब तक नदी के सामने ने जाएंगे ना पानी मिलेगा ना साया मिले इतना धूफ है यहां पर तो यहां अगर आपको आना है तो प्लीज गर्मी के मौसम में ना और रेनी सिजन में ना आए विंटर्स में आप यहां आ सकते हैं वाद्दे रास्ता कापी खतरनाक रास्ता है यह किसान लागत है पताओ बहुत गरम लागत हुगी है और कुनों क बाफल करम, हंडा करम, ओमलेट, वर्लिप, बताओ, किसन लागत है यहां पहुचने ही वाले है गोरुपधान हें ब्रीज, प्रेट करते करते ठाकर से डाएरे, हें ब्रीज के तरफ जा रहे है और हें ब्रीज जो फुटा हुआ है तो वहां तो चटना नहीं होगा तब भी महाँ जाएंगे रास्ता नहीं मिल रहा है नीचे उतरने के लिए तो देशते से उधर देशताएं अब रास्ता देख सकते किस तरह दिता है पूरा प्लेन रास्ता है उबढखाबडवाला फुट भी रास्ते रास्ते हम जा रहे है अग्दर बाइक नाने से थ्रा यह वह बात बोल रहे जाएगा इतना दूर ट्रेकिंग हो चुका है बस साम नहीं है तो यह जाएंगे बोलके इतना महिनत करवा ख़ला यह तक उसका बात बोल रहे है नहीं जाएगा दूख हमको भी हो रहा है विए भाई साम लंबा ला इन लग चुका है हो इधार काव हैं पता है कोन कोन खाँ आते जा रहा है पार होते जा रहे है उधर खाई यह उधर कि अधा इतिक कि अभी हम फिलाल उतरने वाले रास्ता हमको मिल चुका है यहां से हम इंग्विरिज सामने है जाते हैं इंग्विरिज के तरफ इधर खेती बारी हो रहा है खेल भी अच्छा खास आए इदर और यह भारी भर कम एक ट्राइपोड लेके घुम्बाव कि यह देखिए इधर हम पर पूरा पूरीज देख सकते हैं और यहां पर खतरनाच चीज आप देख सकते हैं तो वह हुती खतरनाच चीज है कैमरामन को में बोलूंगा दिखाने के लिए यहां पर इकाई पीजिए गापर कि अंग्रीज के तरफ इधर से फिर हम जाएंगे वापस गोरु बथान यह है चेल रिवर्ट और क्या वहलो सब कोई ठक चुके हैं काफी जाता कदूप है इसलिए हम और चादा भीजियों करेंगे अभी वापस जा रहे हैं बताए दोबा सिच्वेशन कहीशन है पारे तो हालत बहुत खराब हो चुई कहीं तो यह हमारा हैंगिंग ब्रीज आप देख सकते हैं यहां पर यह देख सकते हैं गड़ा-गड़ा अर यह हैंगिंग ब्रीज उतर नहीं जा सकते हैं थोड़ा जाता रिस्की हैं पुरा ब्रीजी हिल रहे हैं यह संतर हमारा हैंगिंग ब्रीज उता हुआ ब्रीज गुरुबाद हन यह इंग इंग ब्रीज जुल कपूर को टरह जूल रायपूर कुल हुआ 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 है झाओ कहां से कहां पहुच अपांच गुच अधाब नहीं चला बहुत लंबास लंब शुट लाए पडबी इन वीडियो ने बनाए यह हैं ब्रीज, आप देख सकते हो ये जाता है लाभा के तरफ और यहां, अगर रोड से आप आएंगे तो यहां से आप टायरेक हें ब्रीज चला जाएगा ये नीचे है यहां से कर्ब है तो यह भी जाता है काफी बाई कुख है यहां पर सब नहाने आते जिनने आते यहां पर पर जब जला काड़ी तरफ अगे तरफ अगे तरफ इसमतराजी जो आप अफिर नब ले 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 मैंबाप पुजा केर दौ आग यह है गुरुबातान का ब्रीज रिचेज चेल रिवर है यहां आम खरी देल बाद खाना भी थाइए गी थाजी यह ब्रीज का नाम है मुध्धी ब्रीज, यही है और भाई है, गुम्य है